ये हमें एक क्वेश्चन दे रखा है, इसमें हमसे पूछा है एच सी एफ तीन सौ छः कॉमा तेरह सौ चौदह। हमें यहाँ पर दो संख्याओं का एचसीएफ दे रखा है 18 और हमसे इस क्वेश्चन में उन्हीं दो संख्याओं का LCM निकालने के लिए बोला है। बहुत इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके 2024 के एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। अगर आपको इसका फॉर्मूला पता होगा तो आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे। और पहली बात, आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए, फॉर्मूले के बिना आप कोई भी सवाल नहीं कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कराने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उनकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे देखते हैं इसके सोल्यूशन में। तो सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में दे रखा होता है हम उसको नोट कर लेंगे। हमें यहाँ पर एचसीएफ दे रखा है इन दो संख्याओं का 18 और हमें यहाँ पर इन दो संख्याओं का LCM निकालना है, उसको भी हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। और यहाँ पर आपको फॉर्मूला लिखा हुआ दिख ही रहा होगा कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है HCF इंटू LCM. इसी फॉर्मूले से यहाँ पर हम LCM को निकालने वाले हैं, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में जो हमें दो संख्याओं का गुणनफल दे रखा है वो दो संख्याएं हमारी वही होंगी जिनका हमें एचसीएफ दे रखा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस फॉर्मूले को जो हमें क्वेश्चन में एचसीएफ और LCM दे रखे हैं उसके हिसाब से हम फॉर्मूले को बना लेंगे। अब वो कैसे बनाएंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको ध्यान होगा कि इस क्वेश्चन में मैं एचसीएफ और LCM इस तरीके से नहीं दे रखे हैं, वहां पर हमारे पास दो संख्याएं भी दे रखी हैं। तो इस फॉर्मूले को हम यहाँ पर इस तरीके से बना लेंगे कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ और यहाँ पर हमारी दो संख्याएं आ जाएंगी जिनका हमें एचसीएफ दे रखा है, इनटू यहाँ पर आ जाएगा LCM, जिन दो संख्याओं का हमें यहाँ पर LCM निकालना है, ठीक है। अब ये फॉर्मूला हमारा क्वेश्चन के हिसाब से बन चुका है। अब यहाँ पर हमें LCM की वैल्यू को निकालना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारे पास एचसीएफ है मल्टीप्लाई में, उसको हम डिवाइड में ले जाएंगे दो संख्याओं के गुणनफल के। तो इस साइड में हमारा बच जाएगा LCM जो हमें निकालना है। हमें यहाँ पर दोनों वैल्यूज दे रखी हैं, दोनों को फॉर्मूले में रखकर हम यहाँ से LCM को निकाल लेंगे। अब इसको हम कैसे करने वाले हैं वो मैं आपको आगे करके समझा देता हूँ। तो जैसे मैंने बताया था वैसे ही यहाँ पर फॉर्मूला बन चुका है। यहाँ पर हमारा आ जाएगा दो संख्याओं का गुणनफल, उनको लिख देंगे। दो संख्याएं वो हो जाएंगी जिनका हमें एचसीएफ दे रखा है 306 इंटू तेरह सौ चौदह और अपॉन में हमें एचसीएफ की वैल्यू दे रखी है 18, उसको भी रख देंगे और हमें यहाँ पर LCM की वैल्यू को निकालना है। अब इन्हें आपस में सॉल्व कर कर यहाँ से हम LCM की वैल्यू को निकाल लेंगे। हम यहाँ पर 18 से 306 को काट देंगे 17 बार और 17 और 1314 के आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास LCM आ जाएगा। तो यहाँ पर वही लिखा है जो मैंने आपको बताया था। अब आगे इनकी मल्टीप्लाई कर देते हैं।
तो यहाँ तक हमारा हो चुका था। अब क्या करेंगे हम इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई कर कर यहाँ पर हमारा आ जाएगा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। तो यही हमारा इन दोनों संख्याओं का LCM हो जाएगा, ठीक है। जो हमसे क्वेश्चन में पूछा था वो हम यहाँ पर निकाल चुके हैं। तो क्वेश्चन में जो हमें संख्याएं दे रखी थी 306 और 1314, इनका हमें LCM बताना था, वो हमारा आ चुका है, वो हो जाएगा हमारा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन था, हमने यहाँ पर कुछ नहीं करा, जो हमारे पास फॉर्मूला था उसमें हमने वैल्यूज को रखकर यहाँ से LCM का मान निकाल लिया है। और ज़्यादातर एग्जाम में इसी तरीके के क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर तैयार करके जाना। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आपको एक नंबर वाले, दो नंबर वाले, चार नंबर वाले, पाँच नंबर वाले सभी प्रकार के क्वेश्चन एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप देख लेना। और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना।